बीवानी पहुंचे इन्यालोनेता अभै सिंग चोटाडा ने परदेश सरकार पर नशे के माफिया रहे अपराधियों को संरक्षन देने का बड़ा आरोप लगा है परदेश सरकार को गेरते हुए अगह चुटाडा ने कहा कि सरकार के इस सरंक्षन के चलते ही परदेश में अपरादी घटनाएं बढ़ रहे हैं और नशा माफिया युवाओं को बर्बाद कर रहा है साथ ही उन्होंने कौगल से भाषपा सासद उध्वारा S.Y.E.L. को लेकर उठाए मुद्दे वर्बी चुक्ति ली और किश्री मंतरी के ताश वाले ब्यान पर पलटवार करते हुए कहा कि किश्री मंतरी ओपित धिंकर ने हमेशा किसानों को बर्बाद करने का काले किया है अभय चुटाला ने आरोफ लगा है कि भाषपा के मंतरी नहीं चहाते कि कोई खेती या अन्या काम करे अभय चुटाला ने किश्री मंतरी पर निशाना साधु के कहा कि किसानों की बर्बादी पर नाचने वाले किश्री मंतरी के लिए वो इस बार खुद विधार सभा में प्रदेश के अंदर जब से बीजेपी की सरकार बनी तब से लेकर के अब तक साड़े तीन पूने चार साल के इस कारिय काल के दुरा खास करके लोगों ने जिस मक्सद के साथ इनको चुन करके बेज़ा था यह कहीं लॉए एंड ओर्डर की स्थित्थी ठीक हो जाएगी इनकी गवर्मेंट बढ़ने के बाद लोई एंड ओर्डर की जो है सबसे बड़ी ज्यादा दिक्कत आज लोगों के सामने है आज बलादकार की गटना ही बढ़ गी फिरोती की गटना ही बढ़ गी किड्नेपिंग की गटना ही बढ़ गी दुकानों के शेड तोड़ने की गटना ही आज बढ़ गी पेट्रोल को रूटने की गटना ही भी आज बढ़ गी और जो लोग इस किसम के कामों को अंजाम देते हैं उन लोगों को सरकार का स्ट्रक्शन ज़्यादा हो गया यही एक कारण है कि आज यह सब चीज़े बढ़ती जा रहे है इससे भी ज़्यादा बड़ा आज एक चिंता का जो विश्य हमारे सामने है हमारी यह जो नोजवान भावी पीडी है जिस नशे को लेकर के पंजाब के अंदर लोगों ने फिल्में तक बना डाली और इतना बड़ा पंजाब के अंदर नशे का परचलन एक टाइम में हुआ था कि बहुत से लोगों ने पंजाब से प्लाइन कर लिया अपने बच्चों को ले करके कि कहीं हमारे बचे खिलाब दढ़ने पर बैठे है कि हमारे से जबरन वसूली की जाती है हमारे से प्रोती मांगी जाती है एमेल ले जाता है विचारा और जाकर के DSP को साथ ले जाता है आस्वाशन दे देता है कि जी हम इसके खिलाब कारवाई करेंगे कोई कारवाई करने की बजाए केवल ये लोगों को डांडस बंजाने वारी बात है कि लोग इस सर्थाल को समापत कर दे और चले जाएं यह तो सरक्षन देने वाले लोग हैं इन चीजों को, सरकार के सरक्षन में ही यह सारे धंदे आज हो रहे हैं, इस विदान सभा के सतर के अंदर हम अपनी पालिटी की तरप से इस नसे के इश्यू को लिए करके, कामरों को परस्ताव देंगे और हर आलत के अंदर चाहेंगे कि सरकार इसके उपर चर्चा कराए और सरकार इसके उपर जवाब देगे जहां आज इन सब चीजों की हैं, वहीं S.Y.L. को ले करके हमने पांच चर्णों में पहले छे चर्णों में लड़ाई लड़ी और अब हमने फैसला किया है कि 18 अगस तक अगर कोई सरकार की तरफ से ठ अर्याना बंद करेंगे और इस अर्याना बंद के लिए आज हमारा ये मेरी खाल तेर्माजिला है मिटिंग का और सब जगह हमारी पारिटी के दोनों के कारिये करताओं की तरफ से हमें जो फीड़बैक मिला हर वरक के लोग आज चाहते हैं कि हर आलत में अर्याना बंद हो आज वेपारी सवें, जो वेपारियों से हमारे साथ ही जाकर के मिले, तो वेपारियों ने खुद कहा, कि ये आपका बहुत अच्छा निर्णिया है, हम भी चाहते हैं, कि ऐसे सरकार को सबक के लिए, हमें एक दिन, दो दिन अर्यना बंदिक आ गया, मोथ सिराने आके खड़ी होगी, इसलिए कैसे लोगों के बीच में कलको जाएंगे, तो आज उन्होंने अखवारों में भी करना सुरू कर दिया, और अखवारों के साथ साथ पारलिमेंट में भी स्वाल उठाएं, वहाँ मेरी खाल मंतरी को किसी ने बताया नहीं था, या भी जपी के लोगों को शायद इस बात की समझ ली थी, उनको एक ही बात पूछ ली थी, कि चार साल बाद आज तेरी आंख खुली है, दस साल अर्याना परदेश के अंदर तेरा बाप मुख्य मंतरी था, तेरे बाप जो बुख्य मंतरी थे, तेरे पिता चोदरी बुख्य अंदर सी मुड़ा, तब आप लोगों ने अर्ली हिरिंग की एप्टिकेशन भी सुप्रीम कोर्ट में नहीं लगाई, तब आपको S.Y.L. नजर नहीं आई, आज S.Y.L. नहीं नजर आ रहीं, आज तो मदाताओं के बीट में जाने का रस्ता बनाने के प्रियास है, यही आलत केंद्रिय मंतरी की है, यही आलत आपके यहां के सांसद की है, यह दस साल यह सांसद भी कांग्रेश के राज में मंतरी हुआ करता था, इसने तब कभी जिकर नहीं किया, यह राव इंदर जीत भी उस कांग्रेश के साशनकाल के अंदर मंतरी हुआ करते थी, तब इनको कभी एक दिन इस बात की चिंता नहीं हुए थी, आज यह चिंता इसलिए करने लगे कि तुनाव इनके सर्पे है, इन लोगों में जाने के रस्ते डून रहे हुचे हैं.